नमस्कार, महासंग्राम में आपका स्वागत है। मतदान हो चुका है, उसके बाद राजनेता जो है बिसात बिछा रहे हैं, किसकी जीत होगी किसकी हार होगी, इसका आकलन हो रहा है। और जो राजनीतिक विशेषज्ञ हैं वो अपने अपने तरीके से समीक्षाओं में लगे हैं। मेरे साथ पंडित अरविंद तिवारी जी हैं, बहुत बड़े ज्योतिर्विद हैं, आप सब इनको जानते हैं, bharat के नेस्ता नबस के नाम से आप चर्चित हैं। पंडित जी, आपका बहुत अभिनंदन है। और पहला सवाल यह है कि सरकार किसकी बन रही है, ज्योतिष क्या कह रहा है?
बिल्कुल अनुराग भाई, ज्योतिष के अनुसार मेरा मानना है कि कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है और तीन तारीख को जब चुनाव परिणाम आएँगे तो उसके बाद कभी भी माननीय kamalnath जी मध्यप्रदेश के एक बार पुनः मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं।
इस महासंग्राम में सबसे बड़ी खबर पंडित अरविंद तिवारी जी यही दे रहे हैं कि मध्यप्रदेश में कांग्रेस की सरकार बन रही है और kamalnath एक बार फिर मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री की शपथ लेंगे। इसके पीछे गणित क्या है? क्योंकि कहा यह जा रहा था कि एक लाडली बहना योजना आई और उसका बड़ा व्यापक असर हुआ है, सवा करोड़ महिलाएँ उससे लाभान्वित हो रही हैं और सबने एक तरफा बीजेपी को वोट दिया है। चर्चा तो ऐसी थी।
देखिए अनुराग भाई, मेरा मानना है कि हम, चूँकि मैं ज्योतिषी हूँ तो हर काम ज्योतिष के आधार पर ही मैं बोलता हूँ और ज्योतिष के आधार पर आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। सबसे पहली बात, यदि हम बात करते हैं कि आखिर मतदान कब हुआ, चुनाव की तारीख की घोषणा कब हुई और वोटिंग किस तारीख को होने जा रही है, गिनती कब होगी, तो इस दिन ग्रहों की क्या स्थितियाँ हैं वो देखना बहुत आवश्यक है।
और गिनती कब होगी?
यदि हम बात करते हैं नवंबर के पहले सप्ताह की, नवंबर के पहले सप्ताह में चार बड़े ग्रहों का राशि परिवर्तन हुआ। सबसे बड़ा जो राशि परिवर्तन था वो राहु और केतु का था। राहु मेष राशि से निकल के वक्री गति से मीन में गए, केतु तुला राशि से निकल के कन्या राशि में वक्री गति से भ्रमण करते हुए पहुँच गए। वहीं आप देखेंगे चार तारीख को शनि मार्गी हो गए, पहले वक्री थे। इसके अलावा आप देखिए कि शुक्र जो कि सिंह राशि में भ्रमण कर रहे थे वो अपने मित्र यानी बुध की राशि में ही नीच के हो गए। और एक चीज जो सबसे कमाल की है कि आपको मध्यप्रदेश की कुंडली भी देखना पड़ेगी कि आखिर नहीं, मध्यप्रदेश धनु लग्न कन्या राशि, कन्या राशि का आप ही के साथ मैंने कई प्रोग्राम में इसको बताया है।
कन्या लग्न शायद, कन्या राशि, हाँ हाँ कन्या राशि है, धनु लग्न, हाँ। अब, अब मुझे लगता है कि शायद kamalnath जी की भी कन्या राशि है और कन्या
मिथुन लग्न के, मिथुन लग्न और वृश्चिक राशि के जातक हैं, लेकिन लग्न का स्वामी ग्रह बुध है उनका।
बुध है। और शिवराज जी का?
शिवराज जी जो हैं वो सिंह राशि के जातक हैं हाँ। और वो मीन लग्न के जातक हैं। और आप देखिए कि दोनों में बड़ा भारी फर्क है। अच्छा, आप देखेंगे कि जब भी इस प्रकार की ग्रह स्थिति होती है तो सबसे बड़ा लाभ kamalnath जी को होता है।
इसमें एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि अगर kamalnath जी मुख्यमंत्री बन रहे हैं ज्योतिष के हिसाब से, जो ये विज्ञान है, गणित है, ज्योतिष कोई मजाक नहीं है, अगर उस हिसाब से kamalnath जी मुख्यमंत्री बन रहे हैं तो फिर शिवराज जी क्या करेंगे?
देखिए, शिवराज जी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता रहेंगे, विधायक रहेंगे और विधायक के तौर पर वो विधानसभा अवश्य जाएँगे और भारतीय जनता पार्टी का काम करते रहेंगे।
उनके मन में कहीं है एक बार और मुख्यमंत्री बने, उनके मन में है कि वो भाजपा के सबसे लंबे समय तक, सबसे लंबी अवधि तक रहने वाले मुख्यमंत्री बने।
देखिए, इस समय शिवराज जी की कुंडली में मार्केश की दशा चल रही है और मार्केश कौन है शिवराज जी की कुंडली में? वहां भी बुध ही आता है, तो बुध मार्केश है और वो चलेगा शिवराज जी के ऊपर जुलाई 2024 तक। तो जुलाई 2024 तक तो थोड़ा मुश्किल काम है मुख्यमंत्री पद पे को सुशोभित कर पाना। उसके बाद यदि कोई संभावना बनती है मध्यप्रदेश में तो हम निसंदेह उस बारे में बात कर सकते
माने हम मान लें एक महीना ये और सात महीने फिर आठ महीने तक शिवराज जी
हैं। जी <laughs> बिल्कुल बिल्कुल जी मार्केश की दशा में है, जुलाई मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे।
मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे चौदह। अच्छा, बीजेपी की तरफ से बहुत सारे, अब आपने तो आ, मतलब पहली बॉल पे गिल्लियां उड़ा दी कि कांग्रेस की सरकार बन रही है। मैं तो ये देख रहा था कि बीजेपी ने कई सारी इस महासंग्राम में मुख्यमंत्री पद के चेहरे उतारे। सबसे बड़ा नाम नरेंद्र सिंह तोमर, उनके ऊपर कई विपत्तियां आ रही हैं, उनके साहबजादे की जिस तरह वीडियो आए फेक हैं, असली सब जांच के विषय हैं, लेकिन उनको टारगेट करने की कोशिश की गई।
जी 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 जी। देखिए, नरेंद्र सिंह जी की कुंडली जो है, हम सभी जानते हैं कि वो धनु लग्न और वृश्चिक राशि के जातक हैं। अच्छा, वृश्चिक राशि के हैं, वृश्चिक राशि वर्तमान में शनि की अशुभ ढैया से बहुत पीड़ित है। शनि चूंकि इस समय गोचर में चौथे भाव में गोचररत है, चौथे भाव का शनि दशम भाव को देख रहा है, यानी उनके कामकाज के भाव को देख रहा है। अच्छा, ट्रांजिट कब हुआ? चार नवंबर को। इससे पहले वो रिट्रोग्रेड यानी वक्री गति से घूम रहा था। अच्छा, इसी दौरान क्या हुआ कि आप देखेंगे कि गुरु जो कि उनका मास्टर प्लेनेट है, धनु लग्न की कुंडली में गुरु सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण ग्रह माना जाता है, और गुरु पंचम भाव जो कि राजनीति के भाव का स्वामी ग्रह है, वहीं पर वक्री गति से गोचररत है। और ये कब तक रहेगा? इकतीस दिसंबर तक। तो इकतीस दिसंबर तक का समय माननीय नरेंद्र सिंह जी के लिए बेहद कमजोर है, और फिर ढाई साल ढैया शनि 2025 तक चलेगा वो। तो मेरा मानना है कि नरेंद्र सिंह जी के की संभावनाएं थोड़ी सी कम है मुख्यमंत्री।
तो कहीं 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 बीच में कुछ गड़बड़ हो, कहीं, कहीं मुख्यमंत्री दिखते हैं वो अभी भविष्य में।
देखिए, उनकी कुंडली निसंदेह भारतीय जनता पार्टी में यदि दो सबसे बड़े व्यक्ति हैं जिनकी कुंडली बेहद शानदार है, उनमें से एक व्यक्ति नरेंद्र सिंह तोमर जी हैं और दूसरे माननीय कैलाश विजयवर्गीय जी हैं। दो की कुंडलियां तो बहुत अद्भुत हैं, माने ये दोनों व्यक्ति बिल्कुल
अभी अभी नरेंद्र सिंह जी की बताइए आप, उनके लिए हम कब तक वेट करें? मुख्यमंत्री बनने के लिए कोई संभावना दिखती है ज्योतिष में?
मुख्यमंत्री बनने की बिल्कुल पूरी प्रबल संभावना है, लेकिन ढैया शनि और खास तौर से ये जो प्लेनेट का ट्रांजिट चालू हुआ है, आप देखेंगे कि मंगल इस समय वृश्चिक राशि में पहुंच गए, उनकी स्वयं की राशि में है, क्योंकि जिस दिन स्वयं की राशि में था इसीलिए मैंने हमेशा उनके बारे में अपने यूट्यूब चैनल पे भविष्यवाणी भी की कि वो बहुत आसानी से जीतेंगे, क्योंकि मुझे मालूम था कि सत्रह तारीख को मंगल वृश्चिक राशि में रहेगा और सूर्य भी वृश्चिक राशि में रहेगा, और वो दो दिन पहले ही उसने ट्रांजिट किया।
तो कब तक माने, कब तक मुख्यमंत्री पद नहीं मिल सकता उनको?
मुझे लगता है कि जब तक गुरु मार्गी होके और वृषभ राशि में नहीं पहुंचेगा, वो चौबीस मई दो हज़ार चौबीस के बाद ही पहुंचेगा
इस बीच में उनको और संकटों का सामना करना पड़ेगा।
और संकटों का सामना करना पड़ेगा।
bharat के नेस्त्रादमस जब कहा जाता है, बड़े ज्योतिषी, और उसी रूप में पंडित अरविंद जी विख्यात हुए हैं। आपने कैलाश जी की चर्चा की। कैलाश विजयवर्गीय जी बड़े धुआंधार किस्म के नेता हैं। जब वो चुनाव लड़ते हैं तो उनका जो चुनाव कौशल है, आज हम एक शब्द का प्रयोग करते हैं माइक्रो मैनेजमेंट बूथ का, वो कई सालों से करते चले आ रहे हैं।
मैनेजमेंट बिल्कुल सही।
जब ये शब्द ईजाद नहीं हुआ था तब से वो उस काम को करते चले आ रहे हैं।
ईजाद नहीं हुआ था।
उनके कई चुनाव मैंने देखे हैं, तो वो भी मुख्यमंत्री पद के एक बड़े दावेदार हैं।
करते थे। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, इस समय सबसे शानदार यदि किसी व्यक्ति की कुंडली है भारतीय जनता पार्टी में तो उनमें सबसे पहला नाम कैलाश जी का है। कैलाश जी की कुंडली कुछ ऐसी बनती है, मेष लग्न की कुंडली है, मिथुन राशि की कुंडली है, पुनर्वसु नक्षत्र के दूसरे चरण में उनका जन्म हुआ है। उनकी कुंडली में लग्न में उच्च का सूर्य और चौथे भाव में उच्च का गुरु। जिस आदमी की कुंडली में दो प्लेनेट, पंचम भाव का राशि अक्षय तृतीया तेरह मई तेरह मई को उनका, तेरह मई को जन्म होता है उनका।
शायद मुझे याद आता अक्षय तृतीया के दिन उनका जन्म है। उन हाँ, अक्षय तृतीया को उनका जन्म दिन होता है।
और आप सोचिए कि जिसकी कुंडली में पंचम भाव का स्वामी लग्न में उच्च का होकर बैठा हो, क्या कहोगे आप? आप देखिए कि शनि जिनकी कुंडली में भाग्य स्थान में बैठा हो, कर्मेश भाग्य स्थान में बैठा है, भाग्येश चौथे भाव में बैठा, वहीं जाके परेशानी है। मेरे कहने से उन्होंने एक पुखराज तो डाल रखा है मैं सीधे हाथ की इंडेक्स फिंगर में, पर मैं उनको बोल बोल के थक गया कि भाई साहब एक नीलम ज़रूर पहनो आप, नीलम पहनोगे तो ज़रूर लाभ होगा। खैर जब भी पहनना हो निसंदेह पहने, लेकिन उनकी कुंडली वाकई में बहुत शानदार है। भविष्य के यदि मध्यप्रदेश में कोई व्यक्ति जो मुख्यमंत्री बनने में जिसकी कुंडली में कोई अड़चन नहीं आएगी, वो कहना है।
वो कैलाश जी हैं। लेकिन लेकिन कैलाश जी कब तक मुख्यमंत्री बनेंगे? क्योंकि अभी तो सरकार आ नहीं रही आपके हिसाब से।
मैं, मेरा मानना है कि मई 2024 के बाद जब कांग्रेस की कुंडली थोड़ी सी कमज़ोर होगी, उसके बाद मध्यप्रदेश में यदि सत्ता परिवर्तन होता है तो उस परिस्थिति में जब भी परिवर्तन होगा तो पहली चॉइस जो होगी वो कहीं ना कहीं कैलाश जी होंगे।
kamalnath जी, शिवराज जी, नरेंद्र सिंह जी और कैलाश विजयवर्गीय साहब, इन सब की हमने चर्चा की। पंडित अरविंद तिवारी जी से बातचीत के इस दौर को जारी रखेंगे और देखेंगे कि महासंग्राम में किस किस के साथ क्या क्या होने वाला है। फिलहाल लेते हैं अब छोटा सा ब्रेक।
अच्छा मस्ती और मुझसे। कौन कहता है पनीर सीधा साधा होता है? ये ना तो सीधा है ना सादा, चटपटा है। नया Milk Magic healthy cube bites spice infused paneer. खाओ कभी भी कहीं भी। Milk Magic healthy cube bites, paneer पे अब मस्ती चढ़ गई।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हमारे साथ महासंग्राम में चर्चा के लिए प्रख्यात ज्योतिषाचार्य पंडित अरविंद तिवारी जी हैं। अरविंद जी को bharat के नेस्त्रादमस के नाम से भी जाना जाता है। अरविंद जी, कई सारे, एक नाम था फग्गन सिंह कुलस्ते, उनके लिए ये था कि अगर आदिवासी मुख्यमंत्री बनाना होगा तो बीजेपी के पास एक बड़ा चेहरा है।
जी, बड़ा चेहरा।
कुछ मुख्यमंत्री पद की संभावनाएँ उनके लिए कहीं नजर आती हैं?
मेरे हिसाब से फग्गन सिंह जी कुंडली में कोई मुख्यमंत्री बनने का योग नहीं है। बस ये है कि वो निवास को जीत आए, वो सबसे बड़ी बात है।
जीत जीत जीतने में भी संशय है क्या?
जीत जीतने पे भी संशय था, पर मैंने उनके बारे में भविष्यवाणी कर रखी कि वो हज़ार दो हज़ार वोटों से तो ज़रूर जीत के आएँगे।
जीत के आएँगे।
जीत का मार्जिन बहुत कम रहेगा, लेकिन
नर नरेंद्र सिंह तोमर जी,
नरेंद्र सिंह तोमर जी लगभग पाँच हज़ार से ज़्यादा वोटों से जीत के आएँगे अपनी सीट से। हालाँकि बहुत मुकाबला कड़ा है, लेकिन वो अंतोतगत जीत रहे हैं।
कैलाश विजयवर्गीय जी,
कैलाश जी कम से कम बीस हज़ार से ज़्यादा वोटों से जीत रहे हैं अपनी सीट, इंदौर क्रमांक एक से जीत के आ रहे हैं।
बीजेपी की तरफ से कई सारे मुख्यमंत्री के नाम थे और पहली बार ऐसा हुआ कि बीजेपी ने मुख्यमंत्री का चेहरा स्पष्ट नहीं किया। इस कारण भी तमाम सारी बातें बीजेपी को लेकर चलती रहीं।
तम, तमाम सारी हो रही हैं जी।
एक नाम और है, प्रहलाद सिंह पटेल, नरसिंहपुर से चुनाव लड़ रहे हैं, बड़े नेता हैं बीजेपी के।
प्रहलाद प्रहलाद सिंह पटेल बहुत आसानी से चुनाव जीत रहे हैं नरसिंहपुर से, और प्रहलाद जी की कुंडली में योग नहीं है, मैंने कई जगह कहा है, बहुत मुश्किल होगा उनकी कुंडली योग मुख्यमंत्री वाला विजयी होने वाला योग है, विधायक बनेंगे।
योग माने मुख्यमंत्री वाला योग।
मध्यप्रदेश में यदि मंत्री बनते हैं, यदि सत्ता आती है तो मंत्री भी जरूर बनेंगे, कद्दावर मंत्री रहेंगे, लेकिन मुख्यमंत्री बनने में
लेकिन लेकिन पंडित जी आपने एक प्रश्न खड़ा कर दिया, सत्ता आती है तो।
अभी तो नहीं आ रही है सत्ता। अभी तो अभी तीन तारीख के बाद यदि कोई पार्टी सत्ता पर पहुंचेगी तो निसंदेह कांग्रेस पार्टी होगी, और कांग्रेस बहुत अच्छे 117 तो मैंने प्रेडिक्ट किया है, मुझे लगता है कि 120 के आसपास कांग्रेस की सीटें आना चाहिए। तीन में फिर भी
कांग्रेस जैसा दावा कर रही है कि 140, 150, 160 अलग अलग नेता अलग अलग बातें कर रहे हैं कांग्रेस की।
संभव नहीं है। देखिए मैंने सीट गिनी हुई है। देखिए तीन चीजें हमेशा ध्यान रखिए कि ज्योतिष के हिसाब से जो लोग प्रेडिक्शन करते हैं उनको तीन चीजों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले कि दो पार्टियाँ जो चुनाव लड़ रही हैं, कांग्रेस और भाजपा, इन दोनों की कुंडलियाँ। अब किन के नेतृत्व में चुनाव हो रहा है तो आप देखेंगे कि वहां पे kamalnath जी चूंकि स्वयं प्रदेश अध्यक्ष हैं, यहाँ पर प्रदेश अध्यक्ष है माननीय बी डी शर्मा, तो इन दोनों की कुंडली।
बी डी शर्मा,
फिर इसके बाद जो प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं, उदाहरण के तौर पर यदि हम कहीं की भी बात कर ले, भोपाल शहर की बात करें, भोपाल शहर में जहाँ पर dakhal news का स्टूडियो है, यहाँ पर भोपाल दक्षिण पश्चिम विधानसभा लगती है, तो यहाँ पर दो प्रत्याशी हैं कांग्रेस के माननीय पीसी शर्मा साहब और उधर से भगवान दास सबनानी जी। तो अब इन दोनों की कुंडलियाँ, तो पीसी शर्मा जी की कुंडली सिंह लग्न और मेष राशि, भरणी नक्षत्र का दूसरा चरण, मुझे तो खैर जवानी याद है <laughs> और भगवान दास सबनानी जी की कुंडली
ये यही बातें तो आपको नेता बना देती हैं <laughs> कि आपके मेमोरी में हर व्यक्ति की कुंडली छप जाती है अगर एक बार आप देख लेते हैं तो।
देख लेते हैं।
मैं इसमें आपको फिर रोक रहा हूँ।
जी।
मेरा सवाल था कि आपने बी डी शर्मा साहब की चर्चा की, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष, इनका भविष्य क्या कह रहा है?
जी। जी। देखिए बीडी भाई की कुंडली फिर कन्या राशि की बात करें, देखिए मध्यप्रदेश में इस बार कन्या राशि के लोगों की बड़ी भरमार है। <laughs> बीडी भाई वृश्चिक लग्न और कन्या राशि के जातक हैं। देखिए केवल बीडी शर्मा जी वहां पर प्रदेश अध्यक्ष हैं, इसी कारण पार्टी 60 से 110 के पास आ पा रही है। इसमें बीडी शर्मा जी की कुंडली का ही चमत्कार है कि जो पार्टी पहले 60 के आसपास रुकने वाली थी वो सीधा उसको पचास सौ को पार कर रही है, और सौ को पार करना अपने आप में बीजेपी के लिए बहुत बड़ी चीज है।
सौ तक पहुंच रही है। अच्छा, अगर बीडी शर्मा बीजेपी के इस समय प्रदेश के अध्यक्ष नहीं होते तो क्या स्थिति होती?
मुख्यमंत्री नहीं होते। यदि बीडी भाई प्रदेश अध्यक्ष नहीं होते तो भारतीय जनता पार्टी 60 और 70 के आसपास ही रहती, वो बहुत मुश्किल से 80 तक पहुंच पाती। उनकी कुंडली का प्रताप है ये।
माने ज्योतिष के हिसाब से हम ये माने कि बीडी शर्मा का भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष होना ज्योतिष के अनुसार बीजेपी के लिए लाभ का सौदा है,
हाँ, बहुत लाभकारी है। देखिए वृश्चिक लग्न, कन्या राशि, चित्रा नक्षत्र के पहले चरण का जन्म, वो उनकी कुंडली जवानी याद है। आप सोचिए कि केवल उनका नेतृत्व था, जिस समय चुनाव डिक्लेयर हुए मैंने उसी दिन कह दिया था कि भारतीय जनता पार्टी को इतनी सीटें श्योर शॉट मिलने वाली है। जो चंबल में कहीं ना कहीं परेशानी थी, जो विंध्य में कहीं ना कहीं परेशानी थी, हल हुई उनकी कुंडली के कारण हुआ।
वो हल हुई कुछ,
देखिए प्रदेश अध्यक्ष वो बेशक जीवन भर तो रहेंगे नहीं, लेकिन जब तक व्यक्ति बैठा है और उसके नेतृत्व में चुनाव हो रहे हैं, पार्टी को लाभ दिला देता है।
पार्टी को लाभ दिलाएगा।
तो यही कारण है कि बीडी भाई के नेतृत्व में
एक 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 और ब्राह्मण नेता है भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ, उनका भी मुख्यमंत्री के लिए नाम चलता रहता है, डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा।
डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी दतिया से चुनाव जीतेंगे और मेरा मानना है वो कम से कम दस हजार से ज्यादा मतों से जीतेंगे, राजेंद्र भारती साहब को हराएंगे। नरोत्तम भाई की कुंडली कुछ इस प्रकार से है, मीन लग्न वृश्चिक राशि की कुंडली है, अनुराधा नक्षत्र के दूसरे चरण में वो पैदा हुए। और आप देखेंगे कि यदि वहां पे अवधेश नायक होते तो मैं एक बार को थोड़ा सा विचार करता जरूर, लेकिन राजेंद्र भारती की कुंडली खराब है, इसलिए बार बार नरोत्तम भाई वहां से चुनाव लड़ते हैं और हर बार हराते हैं। और नरोत्तम राजेंद्र भारती जी की कुंडली में विधायक विधानसभा में जाने का अभी तो कोई योग मुझे दिखाई दे नहीं रहा।
<coughs> मैं मैं नरोत्तम जी से फिर बीडी शर्मा जी पे आ रहा हूँ।
यदि
क्या बीडी शर्मा जी की कुंडली में कोई ऐसा योग है कि वो भविष्य में मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री हो सकते हैं?
बिल्कुल हो सकते हैं। उनकी कुंडली में इस समय देखिए शनि की महादशा चल रही है और उनकी कुंडली वृश्चिक लग्न की कुंडली है, पंचम भाव का स्वामी ग्रह है शनि। शनि आप देखेंगे कि उनकी कुंडली में बैठा हुआ है वृषभ राशि में। वृषभ राशि माने कहा सम सप्तम भाव। पंचम भाव का स्वामी ग्रह सम सप्तम भाव में जब भी बैठता है तो जातक को उच्च का राजनीतिक पद देता है। तो आप देखिए कहाँ एबीवीपी से शुरू हुए, सांसद बने, प्रदेश के अध्यक्ष बने, कितने ही लोग, माने एक जमाने में वो स्वयं टिकट के दावेदार हुआ करते थे, इस बार उन्होंने 230 टिकट बांटे, ये कितनी बड़ी बात। तो यही ग्रहों का खेल होता है कि उस पंचम भाव के शनि ने उनको इस ऊंचाइयों तक लेके गया कि वो आज टिकट बांट रहे हैं। और भविष्य में भी मैं बहुत दावे के साथ कहता हूं कि बीडी शर्मा साहब का भविष्य बहुत उज्जवल है। भविष्य भविष्य में वो कभी भी मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री और देश के यशस्वी जो है केंद्रीय मंत्री वो जरूर बनेंगे, उनकी कुंडली में योग है।
मुख्यमंत्री बनने की संभावना है। पंडित जी, बहुत सटीक जानकारियाँ हमेशा देते रहते हैं और मुझे लगता है कि जब तीन तारीख को परिणाम आएँगे और जैसे जैसे शनि शनि राजनीति आगे बढ़ेगी तो पंडित जी की यादें आएँगी, उनकी कई बातें कानों में गूंजेंगी। आपने कहा कि कांग्रेस की सरकार बनेगी,
जी।
थोड़ा बहुत ज्योतिषीय अध्ययन या आपसे सीखता समझता रहता हूँ, तो कई बार ऐसा लगता है कि कांग्रेस की जो कुंडली है उसमें ऐसे योग भी हैं कि वो लंबी सरकार नहीं चला सकते।
जी जी जी।
अब
बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपको बताऊँ, आपको याद होगा, बहुत पुरानी बात है 2017 दिसंबर की बात है।
आप वहाँ बैठे थे।
बिल्कुल, हम एक दूसरे चैनल पे आपके साथ बैठे थे और मैं बेबाक बात करके आपका एक प्रोग्राम था, उसको कर रहा था। जब मध्यप्रदेश में kamalnath जी का उदय नहीं हुआ था, आप ही के सामने मेरी पहली भविष्यवाणी थी कि kamalnath जी आने वाले दिनों में मध्यप्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष बनेंगे।
हम्म।
और मैंने उसी प्रोग्राम में कहा था कि 2018 में जब भी चुनाव होंगे, एक साल पहले की बात थी, एक साल पहले मैंने आप ही के सामने ये भविष्यवाणी की थी कि मध्यप्रदेश के अगले मुख्यमंत्री kamalnath जी होंगे। आज फिर उसी बात को दोहरा रहा हूँ। देखिए, दो चीजें kamalnath जी की कुंडली में है। मिथुन लग्न वृश्चिक राशि के जातक हैं। दूसरा, कांग्रेस की कुंडली में इस समय जो दशा चल रही है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं। कांग्रेस की जहां जहां सरकार बनती है वहां से कोई ना कोई विद्रोह जरूर हो जाता है। अच्छा, ये दशा कब से खराब हुई है? 2014 से खराब हुई है और ये कब तक चलेगी? 2034 तक। 20 साल, माने उन्नीस, 19 साल की शनि की महादशा चल रही है।
चौंतीस तक,
और आप देखिए कि इस समय कन्या राशि में केतु का ट्रांजिट हो गया। केतु ने क्या किया? वापस स्थापित करने की कोशिश कर दी। कहाँ? कांग्रेस को मध्यप्रदेश में। मध्यप्रदेश कन्या राशि का प्रदेश, कांग्रेस की कन्या राशि और केतु कन्या राशि में। और सबसे बड़ी बात, इस समय शुक्र जो कि राजनीति का कारक है वो कन्या राशि में ही नीच का होके चल रहा है। हमारे यहाँ ज्योतिष में जो शब्द होते हैं उच्च का और नीच का।
हाँ, उच्च का नीच का, तो मैं, मैं, मैं नीच का से लोग समझ लेते हैं, उच्च का और नीच का लोग आसानी से समझते हैं अब ज्योतिष की इस भाषा को, शब्दावली को।
जी
तो जब मामला नीच का है तो क्या सरकार kamalnath जी की बनती है तो लंबी चल पाएगी?
नहीं, मैं आपको वही कह रहा हूं कि देखिए 18 महीने का केतु है और केतु जब वापस सिंह राशि में पहुंचेगा वहां पे वो kamalnath जी को दिक्कत जरूर देगा। केतु कभी भी जातक को स्थायी नहीं होने देता।
माने हम इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि 18 महीने बाद kamalnath जी की सरकार के सामने संकट आ जाएगा।
बिल्कुल, मैं तो बल्कि उससे भी पहले कहूंगा कि हो सकता है लोकसभा चुनाव के बाद ही संकट या लोकसभा चुनाव के आसपास ही सरकार को संकट दिखाई देने लगे। तो इसमें दोहरा नहीं, क्योंकि मध्यप्रदेश में जो चुनाव हुए हैं, देखिए चुनाव किस तारीख को हुए हैं? 17 तारीख को। 17 तारीख की कुंडली आप देख लीजिए। 17 तारीख को पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र माने चंद्रमा पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में, कांग्रेस की कुंडली से पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र चौथे भाव का नक्षत्र कहलाता है, यानी वो हस्त नक्षत्र के में बनी हुई कुंडली है। यानी आप उसको मोटा मोटा ऐसे मान लें कि कन्या राशि से जो 6 नंबर की राशि है उससे धनु राशि चौथी होती है।
चौथा भाव हमेशा माना जाता है सुख में कमी लाने वाला भाव। अच्छा, जिस तारीख को रिजल्ट खुलेंगे उस तारीख को पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा पूरे दिन।
हम्म।
पुनर्वसु नक्षत्र का तात्पर्य होता है कि बार बार बसना, माने स्थायित्व नहीं होता।
हम्म। हाँ, पुनर्वसु।
पुनर्वसु बार बार बसना, तो पुनर्बसना माने फिर सरकार गिरेगी, फिर सरकार बनेगी, टूटेगी। हाँ, मैंने इतना जरूर कहा कि भाई kamalnath जी मेरे से पूछते हैं कि भाई पांच साल सरकार चलेगी, तो मैं ऐसा मुहूर्त बता सकता हूं कि उनकी सरकार स्थायित्व को प्राप्त करेगी और वो पांच साल तक जरूर चलेगी।
तो क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए, क्योंकि दूध का जला कहते हैं कि छाछ को भी फूक फूक कर पीता है। एक बार उनकी सरकार जा चुकी है पंद्रह महीने, इस बार ज्यादा से ज्यादा अठारह महीने आपके गणित के हिसाब से अगर समझे तो।
जी जी जी। देखिए, उसमें बस इतना है कि उनकी कुंडली के हिसाब से मैं कुछ ऐसे लग्न और ऐसे मुहूर्त को बता सकता हूं कि जिसमें यदि वो शपथ लेते हैं या उस चौघड़िया में वो शपथ लेते हैं तो मुझे लगता है कि वो स्थायित्व वाली सरकार होगी। हालांकि पिछली बार भी वो शपथ ले रहे थे तो निसंदेह किसी ना किसी ज्योतिषी से जरूर उन्होंने सलाह ली होगी, पर मुझे लगता है कि वो शायद उतना ज्ञान नहीं रखते जितना शायद मेरे पास है। मैं ये नहीं कहता कि मैं कोई परम ज्ञानी हूँ, लेकिन मेरे को वो ज्ञान है कि वो कैसे अपनी सरकार को स्थायी बना सकते हैं। मैं वो मुहूर्त बता सकता हूँ, मैं वो तारीख बता सकता हूँ, मैं वो लग्न चौघड़िया बता सकता हूँ। यदि माननीय kamalnath जी उस शपथ, उसमें शपथ लेते हैं तो मैं आपके चैनल के माध्यम से बहुत दावे के साथ कह सकता हूं कि जो 18 महीने का विषम योग उनकी कुंडली में बना हुआ है वो टूटेगा और वो पूरे पांच साल सरकार चलेगी।
अच्छा, इस पूरे में एक शख्स की हम चर्चा करना भूल गए, उनका नाम है श्री दिग्विजय सिंह।
जी <laughs> बिल्कुल।
क्या क्या भूमिका रहेगी उनकी?
देखिए, दिग्विजय सिंह जी कुंभ लग्न और वृषभ राशि के जातक हैं। रोहिणी नक्षत्र के दूसरे चरण में उनका जन्म हुआ है। दिग्विजय सिंह जी की भूमिका बहुत जबरदस्त रहेगी। दिग्विजय सिंह जी चाहेंगे कि congress
नहीं, भूमिका कायम ही रहेगी, मैं आपको फिर टोक रहा हूँ, सरकार चलाने में या सरकार गिरवाने में? क्योंकि पिछली बार जब सरकार गिरी थी तो सिंधिया साहब ने पूरा ठीकरा उनके ऊपर फोड़ दिया था और ये माना जाता है कि kamalnath जी की सरकार दिग्विजय सिंह जी के कारण चली गई।
<laughs> जी बिल्कुल बिल्कुल जी, मेरा मानना है कि भूमिका चूंकि वो कई बार अपने शब्दों पर नियंत्रण नहीं रख पाते हैं, क्योंकि कुंडली में चंद्रमा ऐसी जगह बैठा हुआ है कि वो चंद्रमा और बुध उनको इस, उनके श्रीमुख को स्थायी रूप से ऐसे शब्दों से बुलवा देते हैं कि कई मामलों में उनके कारण परेशानी होने लगती है। तो हो सकता है इसमें वो भी एक कारण साबित हो, लेकिन सरकार चलाने में तो उनकी बड़ी भूमिका होगी। बहुत सारे मंत्रियों को विभाग दिलाने से लेकर इस प्रदेश की सत्ता चलाने में उनकी बड़ी भूमिका अवश्य रहेगी।
आप सुन रहे थे पंडित अरविंद तिवारी जी को। पंडित जी ने कई सारी भविष्यवाणियां की हैं, उनमें से सबसे महत्वपूर्ण यह है कि madhyapradesh की जो सत्ता है वो congress के पास जा रही है और kamalnath को एक बार फिर ज्योतिष के हिसाब से हम मुख्यमंत्री के रूप में देखेंगे। पंडित जी, आपने बहुत ज्ञानवर्धन किया, ज्योतिष के आधार पर बताया कि कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, किसकी सरकार बन रही है और सरकार बनी तो कैसे चलेगी और कब तक चलेगी। पंडित जी, हम महासंग्राम में आपको फिर बुलाएंगे और फिर कुछ किरदारों पर चर्चा करेंगे।
जरूर।
फिलहाल इतना ही, आप देखते रहिए dakhal news। नमस्कार।
नमस्कार।
आप देख रहे हैं dakhalnews.